हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही यूनिक और बहुत ही डिफरेंट सी रेसिपी। चलिए देखते हैं। आज ना मैं दो पैकेट मैगी बनाऊंगी, ठीक है। नॉर्मल मैगी बना लेना, जैसे आप बनाते हो ना मसाले डाल के, वैसे नॉर्मल मैगी बना लेना। आज पता है कौन सी डिश बनाने वाली हूँ मैं, मतलब मैं ना ब्रेड की जगह पे मैगी यूज़ कर ली हूँ। मतलब ब्रेड की जगह पे मैंने मैगी यूज़ किया और उससे बना दिया burger, ठीक है। नॉर्मल मैगी बना लो और एक टिफ़िन ले लो, आप कोई से भी शेप की टिफ़िन ले सकते हो। ज़्यादातर आप प्रेफर करना कि आप ब्रेड की शेप की टिफ़िन लो। मैंने ये वाली ले लिया है और इसमें ना हम जमा लेंगे अपना मैगी। आपको तो याद ही होगी जब हम लोग स्कूल जाते थे ना तो टिफ़िन बॉक्स में मैगी भर भर के ले जाते थे और वो ना जम जाती थी और भी टेस्टी लगती थी खाने में, सच बता रही हूँ, ठीक है। मैं ना बहुत ले जाती थी। फिर ना देखो ये मैंने दो डब्बे इस तरीके से ले लिया और उसको ना इवनली स्प्रेड करके आप ना ब्रेड की शेप दे दो और उसे कर दो फाइव मिनट फ्रीज। किस किस को याद आई टिफ़िन वाली मैगी, कमेंट डाउन जल्दी से, ठीक है। फिर ना इसको फाइव मिनट फ्रीज़ कर दो और ना उसके बाद इसे डिमोल्ड करके आप थोड़ा थोड़ा सेक लो बटर में। ये देखो हमारा जो फ्रीज मैगी एकदम ब्रेड का शेप ले लिया और इसे डिमोल्ड करके ना एकदम बटर में सेक लो। फिर ना इसमें फटाफट से कुछ कुछ फिलिंग कर दो, जैसे ना मेयो डिप। मैंने यहाँ पे सबसे पहले ना मेयो डिप लिया। मेयो डिप बनाने के लिए आप थोड़े से मेयोनीज लो और थोड़ा सा टमाटो सॉस उसे मिक्स करके ना आप मेयो डिप बना सकते हो। फिर ना मैंने इसे स्प्रेड कर दिया। उसके फिर ना मैं यहाँ पे टमाटो सॉस डाल रही हूँ। आपके पास जितनी भी सॉसेज है ना आप डाल सकते हो, जो भी आपको मन चाहे। Pizza sauce, Schezwan chutney, green chutney, sauces green वाले, आप जितनी चाहो डाल लो, ठीक है। मैंने सिर्फ टमाटो सॉस डाला, उसे कर दिया स्प्रेड। फिर मैं अब इसमें डालूंगी पनीर। मैंने ग्रिल्ड पनीर थोड़ा सा ना बटर में डाल के उसे सेक लिया था, उसे ग्रिल कर लिया था पनीर। उसके ऊपर से ना टमाटर, प्याज, अगर आप चाहो तो स्वीट कॉर्न भी ऐड कर सकते हो, आपको जो मर्जी या वेजीज ऐड कर सकते हो burger के अंदर। अगर आपको burger को बनाना है चीज़ी तो उस पर डालो डाइस चीज़। मैंने यहाँ पे डाइस चीज़ बहुत सारी डाली है। उसके ऊपर से ना मैंने स्लाइस चीज़ भी डाल दी है। मेरी जो burger थी बहुत ज़्यादा चीज़ी हो गई थी। अगर आप चाहो तो स्लाइस चीज़ को स्किप कर सकते हो। और जो बगल वाली मैगी है ना उसको ना आप burger शेप दे दो, मतलब उसके ऊपर से डाल के आप दो मिनट के लिए उसे सेक लो और लिड को डालकर ये देखो हमारी जो मैगी है, burger वाली मैगी, वो बिल्कुल तैयार हो गई है। बहुत टेस्टी बन के तैयार हुई थी और बहुत यूनिक सी रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई करना और कमेंट डाउन कैसा लगा आपको ये रेसिपी। अगर अच्छा लगा हो तो जल्दी से जाओ टेस्टी मील को करो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।